हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता है, हम बात कर रहे हैं SSC GD previous year papers के बारे में। एक पेपर हम कर चुके हैं, आज हम बात करेंगे SSC GD previous year paper second paper number के बारे में। और सेकंड पेपर जो कि है हमारा कहां से, 1 मार्च 2019 शिफ्ट सेकंड का। 1 मार्च 2019 शिफ्ट फर्स्ट का हम कर चुके हैं, शिफ्ट सेकंड का अब हम कर रहे हैं। स्टार्ट करते हैं इस पेपर को। तो पहला क्वेश्चन क्या कहता है देखिएगा। जैसा कि आपको पता है नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने रहते हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहते हैं 25, तो वही 25 क्वेश्चंस हम कर रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है देखिएगा। A, B and C can do a piece of work in 20, 40 and 80 days respectively. In how many days can A do the work if he assist by B and C on every third day? A, B और C एक काम को क्रमशः 20, 40 और 80 दिनों में कर सकते हैं। यदि प्रत्येक तीसरे दिन B और C A की सहायता करे तो A कितने दिनों में काम कर सकता है? चलिए देख लेते हैं। तो A, B और ये C, कितने लोग हैं हम देख पा रहे हैं, तीन लोग हैं हमारे पास, तो तीनों लोगों के बारे में हम बात कर रहे हैं। चलिए ए के दिन कितने हैं, 20, ये लीजिए, 40 और 80, कोई समस्या नहीं। एलसीएम ले लेते हैं इनका, क्या आएगा, डेफिनेटली 80 ही आएगा, 80 ही आएगा, जो कि हमारा क्या होगा, कुल कार्य होगा। 80 बटा 20 4, 80 बटा 40 2, 80 बटा 80 1। ये आ गई इनकी कार्य क्षमताएं, वर्क एफिशिएंसी, किसकी, ए, बी और सी की। ए की 4, बी की 2, सी की 1, मतलब एक दिन में किया गया काम आ चुका है। आपको कह रहा है प्रत्येक तीसरे दिन बी और सी ए की सहायता करते हैं, तो पहले दिन तो ए अकेला है, 4 काम करेगा, अगले दिन ए अकेला है, 4 काम करेगा, अगले दिन मतलब तीसरे दिन अगर मैं देखूं तो ए तो 4 काम करेगा ही, लेकिन बी और सी भी सहायता करेंगे तो 2 और 1 3 काम और हो जाएगा। तो कुल मिलाकर ये 4, ये 4 और ये 3, कितना काम हो गया, ये हो गया 4 और 4 8, 8 और 3 कितना, 11 काम हो गया। कितने दिन में, ये आपके दिन हो गए 3 दिन में, तो 3 दिन में काम हो रहा है 11। हमें करवाना कितना है, 80 करवाना है, डेफिनेटली 80 करवाना, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कि ए कर रहा था प्रत्येक तीसरे दिन, बी और सी ए की सहायता करते हैं, तो ए अगर 4 कर रहा है पहले दिन तो अगले दिन भी 4 कर रहा है, सॉरी ये 3 नहीं 4, 3 और 4 इसमें ये जोड़ना है अभी, तो तभी गड़बड़ हो गई। चलिए 4 और 3 ये कितना, 7।
ठीक है, अब चार और चार कितना, आठ, आठ और सात अगर मैं देखूं तो कितना काम हो गया, ये पंद्रह काम हो गया। तो पंद्रह काम हो रहा है आपके कितने दिन में, तीन दिन में। काम करवाना कितना हमें, अस्सी करवाना और इसी तरीके से करवाना है। तो पंद्रह का किससे गुणा किया जाए कि ये अस्सी हो जाए, तो पंद्रह का किसी से भी गुणा करके परफेक्ट अस्सी तो नहीं बना सकते, लेकिन अस्सी के पास में और अस्सी से छोटा बना सकते हैं, वो हो जाएगा पांच से गुणा कर लेते हैं। पंद्रह का पांच से कितना, पिचहत्तर, इधर भी पांच से गुणा कर लेते हैं तो ये कितना, पंद्रह, तो पंद्रह दिन और काम कितना, पिचहत्तर, सेवेंटी फाइव। ये सारा काम वर्बली मौखिक रूप से भी हम कर सकते हैं, इतना लिखने की जरूरत नहीं है। अभी पिचहत्तर काम हुआ है, काम अस्सी है, अभी भी काम पांच बाकी है। कौन करेगा, जो ये सीक्वेंस चल रहा है इसी सीक्वेंस में काम होगा, तो करेगा कौन, ए, जो कि कितना कर रहा है, चार, तो एक दिन और लगेगा। तो ये लीजिए एक दिन और हो गया और चार काम भी हो गया, तो 75 और 4 तो 79 हुआ, अभी भी एक काम बाकी है, तो अगला दिन आएगा, कौन करेगा, यही ए करेगा। लेकिन ए अगर पूरे दिन काम कर लेगा तो चार काम हो जाएगा, तो 75 और 4 79 तो हो चुका है, प्लस 4 कर लेंगे तो 83 हो जाएगा, जबकि काम 80 ही है। इसका मतलब अगला दिन पूरा नहीं लगना है। ठीक है, तो चार काम होता है एक दिन में, तो हमें तो एक ही काम करवाना है, तो पूरे दिन का चौथा भाग काम में आ जाएगा। इसका मतलब एक बटा चार दिन लगेंगे अगला एक काम करने के लिए। यह हम देख सकते हैं कि काम कितना आपका एक और दिन लगेगा एक बटा चार, तो पिचहत्तर और चार और एक अस्सी काम हो गया, पंद्रह और एक सोलह और एक बटा चार, सोलह से एक बटा चार दिन हो गए, और सोलह सही एक बटा चार दिन मतलब हम कह सकते हैं सोलह पॉइंट दो पांच दिन हमारा आंसर सही होगा, जो कि आपका चौथा ऑप्शन। चलिए, ये बिना लिखे हम वर्बली कर सकते थे क्योंकि साफ साफ दिख रहा है कि पहले दो दिनों तक ए अकेला है, तीसरे दिन एबीसी साथ में है, तो अकेला है तो चार और चार आठ और सात तीसरे दिन में हुआ, तो टोटल पंद्रह काम तीन दिन में हुआ। इसी तरह से अस्सी काम करवाना है, पंद्रह का पांच से पिचहत्तर काम हो गया, तीन का पांच से गुणा पंद्रह दिन हो गए। अगले दिन ए आएगा, एक दिन में चार काम करेगा, फिर अगले दिन ए आएगा, पूरा चार नहीं एक ही काम करना है तो एक बटा चार दिन लेगा, दिन हो गए सोलह से एक बटा चार और काम हो गया अस्सी, जो कि हमारा पूरा काम। चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है देखिए, क्वेश्चन आपको कह रहा है कि स्थिति ए एक निश्चित स्टोर में लाभ लागत का 340 प्रतिशत है, ठीक है। स्थिति बी यदि लागत में 32% की वृद्धि होती है लेकिन विक्रय मूल्य स्थिर रखा जाता है तो स्थिति ए में बिक्री मूल्य का लगभग कितना प्रतिशत लाभ होगा। ठीक है, केस वन है हमारे पास, in a certain store the profit is 340% of the cost. Case B, if the cost increases by 32% but the selling price remains the constant, approximately what percentage of the selling price is the profit in case of A. चलिए देख लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आराम से कर सकते हैं। देखिए सीपी कॉस्ट प्राइस हमें नहीं पता तो हमने एक बार के लिए सौ रुपए उसको मान लिया। ठीक है, आपको कह रहा है प्रॉफिट 340% ऑफ द कॉस्ट प्राइस है, तो 340% इसका मतलब प्रॉफिट है 340% का, तो 100 पर 340 कमाए, इसका मतलब बेचा कितने में, 440 रुपए। ठीक है, यहां तक। अब आपको सेकंड केस क्या कह रहा है, अगर कॉस्ट जो है इंक्रीज कर दी गई 32% से, तो इसका मतलब सीपी जो है, अब सीपी पहले वाला ना रहकर न्यू सीपी आ गया है, नया क्रय मूल्य आ गया है जो कि पहले से 32% बढ़ चुका है, तो 100 का 32 32, तो 132 रुपए हो चुका है। लेकिन जो नया एसपी है वो क्या है, वो वही है जो पहले था, उसको नहीं बदला गया, मतलब 440 रुपए ही है। अब आपको कह रहा है कि बता दीजिए कितना प्रतिशत का लाभ हुआ है, कॉस्ट प्राइस पर नहीं सेलिंग प्राइस पर पूछ रहा है। बिल्कुल बता सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। प्रतिशत पूछा है मतलब गुणा में तो 100 आएगा, ऊपर जितने का प्रॉफिट वो आएगा और नीचे जिस पर पूछा है वो आएगा। पूछा सेलिंग प्राइस पर है तो सेलिंग प्राइस 440 है, नई और पुरानी दोनों ही, तो नीचे 440 आ जाएगा, ऊपर आएगा जितना प्रॉफिट है वो, कितना प्रॉफिट है देख लेते हैं। 132 पे 8 जोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा, 140 हो जाएगा। ठीक है, हमें 440 में से घटाना है तो 140 से हम देखेंगे कितना आ जाएगा, ये 308 आ जाएगा। ठीक है, यहाँ तक बस इसे सरल कर लेते हैं, हमारा आंसर मैच कर जाएगा। जीरो से जीरो कैंसिल हुआ, डेफिनेटली हुआ। 44 से इसको अगर कैंसिल करके देखें तो कितनी बार जा सकता है, ऑप्शन देखते हुए अगर हम देखें 100% तो है नहीं, सेवन थ्री ट्वेंटी परसेंट भी नहीं होगा, 32% भी नहीं, 70% देखते हैं क्या ये सात बार जा रहा है क्या, सात का चार से अट्ठाईस, सात का चार से अट्ठाईस, और बिल्कुल ये सात बार जा रहा है। सात का दस से गुणा 70% हमारा आंसर होगा, जो कि हमारा थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में, क्या कह रहा है हमारा तीसरा सवाल देखिएगा।
थर्ड क्वेश्चन आपको कह रहा है a circle with radius of 8 centimetre which has the area equal to the area of triangle with base 8 centimeter, then the length of the corresponding altitude of the triangle is। एक वृत्त है जिसकी त्रिज्या 8 सेंटीमीटर है, जिसका क्षेत्रफल आधार 8 सेंटीमीटर वाले त्रिभुज के क्षेत्रफल के बराबर है, तो बताइए त्रिभुज की संगत ऊंचाई की लंबाई क्या होगी। चलिए, हमें कह रहा है कि क्षेत्रफल जो है किसका, वृत्त का, वो त्रिभुज के क्षेत्रफल के बराबर है। वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटा दो आधार इंटू ऊंचाई। ये दोनों बराबर है प्रश्न में कह रहा है। पाई को पाई ही लेकर चल रहा है, ऑप्शन में देख सकता हूं तो पाई को छेड़ना नहीं है, पाई ही रखेंगे। आर की वैल्यू हमें दे रखी है आठ सेंटीमीटर, तो आठ का स्क्वायर चौसठ डायरेक्ट हम लिख सकते हैं। ठीक है, एक बटा दो आधार और ऊंचाई में से हमें आधार दे रखा है आठ सेंटीमीटर, तो ये लीजिए, और ऊंचाई एच का मान हमें पूछा है। चलिए, इस आठ से ये एक आठ कट जाएगा, आठ का दो से गुणा हो जाएगा सोलह, और पाई को पाई रखा गया है, तो जो एच हाइट पूछी है सिक्सटीन पाई आ रही है, जो कि हम देख सकते हैं सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगर इसको और सरल कर रखा होता तो पाई का मान रख देते बाईस बटा सात, फिर जो भी आपका आंसर आ रहा होता पॉइंट में वो आ जाता, लेकिन ऑप्शन ही पाई में है तो हमने भी पाई ही रखा है। अगला प्रश्न देखते हैं क्या कह रहा है। चलिए, एवरेज का क्वेश्चन है। ग्यारह सदस्यों वाली एक क्रिकेट टीम के कप्तान की आयु जो है अट्ठाईस वर्ष है और विकेट कीपर की आयु उससे चार वर्ष बड़ी है, तो वो अट्ठाईस का है तो विकेट कीपर चार वर्ष बड़ा मतलब बत्तीस वर्ष का हो गया। यदि इन दोनों की आयु को हटा दिया जाए, चलिए दो लोग बाहर निकल जाएंगे तो ग्यारह में से नौ लोग ही रह जाएंगे और इनका टोटल भी निकल जाएगा, तो शेष खिलाड़ियों की औसत आयु पूरी टीम की औसत आयु से दो वर्ष कम है। चलिए ये भी देख लेंगे, तो टीम की औसत आयु क्या होगी, चलिए देखते हैं। The captain of a cricket team of 11 members is 28 years old and the wicket keeper is 4 years older than him. If the ages of these two are excluded, the average age of the remaining player is 2 years less than the average age of the whole team. What is the average age of the team? चलिए निकाल लेते हैं। तो ग्यारह मेंबर है टीम में, उनका एवरेज क्या है नहीं पता, तो उनका एवरेज हमने ए मान लिया, यही हमें निकालना है एट लास्ट। ठीक है।
आपको कह रहा है कि उसमें से कैप्टन की एज है 28 इयर्स, तो जो कैप्टन है उसकी एज आपको बता रखी है कितनी, तो सी ले लेते हैं कैप्टन को, उसकी एज है 28 इयर्स। और जो विकेट कीपर है उस विकेट कीपर की एज क्या है, इससे चार साल ज्यादा है, तो इसका मतलब 28 में चार जोड़ लो तो 32 साल का विकेट कीपर होगा। कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब इन दोनों की एज को बाहर निकाल दिया जाए तो दोनों की टोटल कर लेते हैं, कितनी हो गई टोटल, ये हो गया 60 साल, दोनों की मिलाकर 60 इयर्स हो चुकी है। इन दोनों की एज को जब बाहर निकाल दिया गया तो 11 की जगह अब 9 लोग रह चुके हैं। तो अब आपको क्या कह रहा है कि अब जो औसत है, शेष खिलाड़ियों का जो औसत है पूरी टीम की औसत से दो वर्ष कम है, तो पूरी टीम का औसत आपने कितना माना है ए, तो इससे दो वर्ष कम करोगे तो ए माइनस टू करोगे, ये एवरेज है कितनों का, नौ का, तो गुणा करोगे तो ये नौ का टोटल हो जाएगा। इस नौ के टोटल में अगर ये दो लोग जो है इनका टोटल जोड़ दोगे तो ये ग्यारह का टोटल हो जाएगा पूरी टीम का। और पूरी टीम के लिए मैं देखूं तो औसत कितना है, ए है, तो टोटल कितना होगा, ग्यारह का ए से गुणा होगा, इसका मतलब ये जो है ये इसके बराबर आ चुका है। सिंपल सा हिसाब है। औसत माना ग्यारह खिलाड़ियों का ए, नौ खिलाड़ियों का इनसे दो कम है तो ए माइनस टू हुआ औसत, नौ से गुणा कराया तो नौ का टोटल आया, दो जो बाहर निकाले गए उनका टोटल सिक्सटी है तो वो भी इसमें जोड़ दिया तो ये पूरा ग्यारह खिलाड़ियों का टोटल हो गया। ग्यारह का औसत ए माना है जो कि निकालना है, तो टोटल ग्यारह इंटू ए हो गया तो बराबर कर लिया ग्यारह ए, बस हो गया हमारा आंसर। तो नाइन ए, नौ का दो से अठारह, नौ ए उधर जाएगा, ग्यारह में से नौ ए कम करोगे तो टू ए होगा, साठ में से अठारह कम कर लोगे तो ये आ जाएगा कितना, फोर्टी टू। आंसर आ गया ट्वेंटी वन, जो कि तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। चलिए यही अगर आपको पूछता नौ खिलाड़ियों का औसत तो इक्कीस में से दो कम कर देते, क्योंकि बोल रहा है कि कितना कम है, दो वर्ष कम है शेष खिलाड़ियों का, तो इक्कीस में से दो कम कर देते तो आंसर आ जाता उन्नीस वर्ष। देखिएगा अगला सवाल क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम, जो कि परसेंटेज का क्वेश्चन दिख रहा है। चलिए बात करते हैं परसेंटेज वाले क्वेश्चन की। दो संख्याएं एक तीसरी संख्या से क्रमशः 25% और 50% अधिक है, ठीक है, तो पहली संख्या दूसरी संख्या से किस अनुपात में है? जैसा कि आपको पता है पहली और दूसरी दोनों ही निर्भर कर रही है तीसरी पर, तो मानेंगे तो तीसरी को मानेंगे और मानेंगे तो कितनी मानेंगे, 100 मानेंगे। तो तीसरी संख्या को हमने मान लिया 100। पहली संख्या 25% और दूसरी संख्या 50% अधिक है इससे। 100 का 25 25 होता है, अधिक होना इसका मतलब 125। 100 का 50% 50 होता है, अधिक होना मतलब 150। तो पहली और दूसरी और तीसरी तीनों संख्याएं आ गई एक तरह से। पहली का और दूसरी का आपको अनुपात पूछ रहा है, तो 125 और 150 का रेशियो हम निकाल सकते हैं आराम से। 25 से कटेगा तो ये 5 देगा, ये 6 देगा, तो आंसर 5 अनुपात 6 होगा, जो कि आपका चौथा ऑप्शन सही होगा। यही अगर आपको पूछता कि दूसरी से पहली का अनुपात, तो 6 अनुपात 5 बोलते, तो हमारा तीसरा ऑप्शन सही। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। क्या कह रहा है अगला प्रश्न आपका, सिंप्लीफाई करना आपको सिर्फ, ठीक है, सिंप्लीफिकेशन का ही क्वेश्चन है, तो निकाल लेते हैं इसका आंसर आराम से। 4 स्क्वायर पहले लिख लेते हैं, ये लीजिए। ऑफ का मतलब आपको पता है का, और का का मतलब क्या होता है, गुणा। चलिए कर लेते हैं इसको। तो सबसे पहले तो यही सरल होगा, 4 का 3 से गुणा ही होगा, ऑफ का मतलब का होता है, पहले उसी को करते हैं। ये 12 हो गया, 5 का 2 से 10, ये प्लस लगा हुआ है, 4 का स्क्वायर कितना 16, 16 में 4 जोड़ोगे कितना 20, और ये क्या है 5, बस ये आ गया। 5 से ये गया 4 बार, 10 माइनस 12 करोगे तो माइनस का 2 होगा, और 4 में से 2 कम करोगे तो 2 आएगा, जो कि हम देख सकते हैं चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। देखिएगा आपको कह रहा है कि एक खोखला लोहे का पाइप है, 28 सेंटीमीटर लंबा है और उसकी बाहरी व्यास जो है 10 सेंटीमीटर है। यदि पाइप की मोटाई 2 सेंटीमीटर हो और लोहे का वजन 5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब हो, मतलब पर वॉल्यूम के लिए 5 ग्राम आपको वजन दे दे रखा है, तो पाइप का वजन कितना होगा? A hollow iron pipe is 28 centimeter long and its external diameter is 10 centimeter. If the thickness of the pipe is 2 centimeter and iron weights is 5 gram per centimeter cube, then the weight of the pipe is. निकाल लेते हैं। देखिए खोखला बेलन मतलब इस तरीके की आकृति।
ये जो आकृति है ये खोखले बेलन की शेप है एक तरह से, जो हमारा पानी का पाइप होता है वो हम कह सकते हैं एक तरह से, ठीक है। लोहे का पाइप 28 सेंटीमीटर लंबा है, तो आप देख सकते हैं ये हाइट आपको 28 दे रखी है। फिर आपको कह रहा है उसका बाहरी व्यास 10 सेंटीमीटर का, तो ये बाहर वाला व्यास है ये 10 का है, तो ये त्रिज्या कितनी हो गई, जो कि कैपिटल आर अगर मैं कह दूं तो वो हो गई 5 सेंटीमीटर की, क्योंकि बाहर वाला डायमीटर जो है एक्सटर्नल डायमीटर अगर 10 सेंटीमीटर है तो एक्सटर्नल रेडियस हाफ हो जाएगी, तो 10 का आधा कितना हो गया 5। अब आपको क्या बोल रहा है, इस पाइप की मोटाई कितनी है, 2 सेंटीमीटर है। तो आप देख सकते हो कि इसको रेड से कर लेते हैं, ये लीजिए कैपिटल आर हो गया 5 सेंटीमीटर। चलिए अब आप देख सकते हो मोटाई मतलब यही जो भाग है वही मोटाई है, वो कितनी बता रहा है आपको, पाइप की मोटाई 2 सेंटीमीटर बता रहा है। तो डेफिनेटली ये यहां से यहां तक 2 होगा, तो फिर ये जो स्मॉल are अगर मैं इंटरनल रेडियस कहूं तो वो कितनी होगी, पूरी 5 है उसमें से मोटाई कितनी है आपके 2, तो ये कितनी है 3 सेंटीमीटर। ठीक है, यहां तक बस। अब तो हमारा आंसर आ गया। हमें निकालना क्या, इसका आयतन वॉल्यूम निकालना है। जितना भी वॉल्यूम आएगा सेंटीमीटर क्यूब में, पर सेंटीमीटर क्यूब के लिए 5 ग्राम हमें वजन दे रखा है, उसका 5 से गुणा करवा देंगे, आंसर आ जाएगा। चलिए तो देख लेते हैं क्या होता है। पहले तो इसका वॉल्यूम का आयतन का फॉर्मूला क्या होता है वो हम देखें। तो इसके लिए आयतन का फॉर्मूला होता है pi capital R square minus small r square into H. ठीक है, यही फॉर्मूला होता है। तो बस पाई की वैल्यू पता है बिल्कुल बाईस बटा सात, कैपिटल आर मतलब पांच, पांच का स्क्वायर पच्चीस, बिना लिखे समझ सकते हैं। चलिए माइनस आर स्मॉल वाला तीन, तीन का स्क्वायर नौ, पच्चीस में से नौ कम कर लेते हैं तो ये आ जाएगा आपके कितना सोलह। एच हमें दे ही रखा है कितना अट्ठाईस। इसको सरल करेंगे तो इसका आयतन आएगा, वॉल्यूम आएगा सेंटीमीटर क्यूब में, और पर सेंटीमीटर क्यूब के लिए आपको वजन कितना दे रखा है, पांच ग्राम का दे रखा है, और ऑप्शन किसमें है, किलोग्राम में है, ध्यान रखिएगा। चलिए तो ये तो इसका आयतन आएगा, हमें क्या निकालना है, उसका वजन बताना है, तो उसका वेट कितना होगा वो बताना है, तो सारी कैलकुलेशन एक साथ ही कर लेंगे। ये आ गया, चलो ये काट लेते हैं, सात चौक अट्ठाईस, ठीक है, बाईस का चार से कर लें तो ये हो गया कितना अट्ठाईस और ये सोलह। ये तो आ रहा है इसका क्या अभी तक वॉल्यूम, और पर सेंटीमीटर क्यूब के लिए वजन है पांच किलोग्राम, तो इसका पांच से गुणा कर लिया, पांच ग्राम है सॉरी, तो पांच से गुणा कर लिया, आंसर आ जाता अगर ऑप्शन ग्राम में होता तो, लेकिन ऑप्शन किलोग्राम में है तो अभी और चेंज करना पड़ेगा। और चेंज क्या करना पड़ेगा, सिंपल सा ये ग्राम है, किलोग्राम बनाना है तो आप किससे भाग दोगे, इसमें हजार से भाग।
तो ये किस में आ जाएगा, किलोग्राम में आ जाएगा। तो बस पांच से आप इसको कर सकते हो या फिर आप गुणा करके वैसे भी कर सकते हो तो भी चलेगा। चलिए गुणा करके ही हम कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि आसान है इसलिए। 16 का 5 से कर लेते हैं तो ये 80 हो गया। तो 88 का 80 से मल्टीप्लीकेशन करेंगे, 0 तो आएगा ही, 8 का 8 से 64, 8 का 8 से फिर से 64, 64 हुआ। 64 में 6 और ऐड कर लूं तो ये हो जाएगा 7। तो 7040 ये इनका मल्टीप्लीकेशन आ रहा है। और नीचे मैं देख रहा हूं 1000 है तो 0 से 0 गया, दो 0 बच रहे हैं, तो 7.04 हमारा आंसर होगा, जो कि हमारा सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। तो आंसर आ गया 7.04 किलोग्राम। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है देख। एक ट्रेन कार की तुलना में 50% तेज यात्रा कर सकती है। दोनों एक ही समय पर बिंदु ए से शुरू करते हैं और बिंदु ए से 60 किलोमीटर दूर बिंदु बी पर एक ही समय पर पहुंचते हैं। चलिए, तो इसका मतलब दोनों का टाइम सेम हो गया एक तरह से, और जो उन्होंने दूरी तय की है वो भी सेम हो चुकी है। हालांकि रास्ते में स्टेशनों पर रुकने के दौरान ट्रेन को लगभग साढ़े बारह मिनट का समय गंवाना पड़ा, लेकिन कार की गति कितनी है हमें ये बता। तो देख लेते हैं क्या होगा। A train can travel 50% faster than a car. Both start from point A at the same time and reach point B 60 kilometer away from point A at the same time. ठीक है। On the way, however, the train lost about 12.5 minutes while stopping at the stations. Then the speed of the car is. तो हम ये देख सकते हैं कि यहां पर ये तो बताया है कि समय दोनों का सेम है, और ये भी है कि उन्होंने जितनी डिस्टेंस ट्रेवल की है वो डिस्टेंस भी बराबर की ही है। तो देखते हैं हमें किसका पूछा है, कार का स्पीड पूछा है। चलिए, तो कार के लिए हम स्पीड मान लेते हैं कितनी है, एस है। तो जो ट्रेन है उसकी स्पीड क्या होगी, ट्रेन कार की तुलना में 50% तेज यात्रा कर सकती है, 50% तेज कर सकती है मतलब उसका डेढ़ गुना हो गया एक तरह से। डेढ़ गुना मतलब ये हो गया थ्री एस बाई टू। ये तो इनकी स्पीड आ गई किलोमीटर पर आवर में हमने मानी है, कार की मानी तो ट्रेन की क्वेश्चन में रिलेशन के अकॉर्डिंग आ चुकी। चलिए ठीक है यहां तक। फिर क्या बोल रहा है, दोनों एक ही समय पर बिंदु ए से शुरू करते हैं और बिंदु ए से 60 किलोमीटर दूर बिंदु बी पर एक ही समय पर पहुंचते हैं। तो दोनों का टाइम सेम है, ठीक है, तो टाइम सेम है और डिस्टेंस भी सेम है, और डिस्टेंस जो सेम है वो तो हमें पता है कितनी है, 60 किलोमीटर है। चलिए, तो इसका मतलब अगर हम देखें कार के लिए कितना टाइम लगेगा, तो कार के लिए टाइम क्या होगा?
कार का टाइम होगा, टाइम किसी का भी निकालना है तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है, तो डिस्टेंस कितनी है 60 किलोमीटर और कार की स्पीड कितनी है एस, ये टाइम होगी। ट्रेन का टाइम कितना होगा, इसके बराबर ही होगा, बिल्कुल होगा, लेकिन निकलेगा कैसे, जितनी डिस्टेंस है, कितनी डिस्टेंस है 60 किलोमीटर अपॉन जितनी स्पीड है, स्पीड कितनी है थ्री एस बाई टू, वो टू कहां चला गया, ऊपर चला गया। और साथ ही साथ साढ़े बारह मिनट जिसको घंटे में चेंज कर रहे हैं साठ का भाग देकर, ये कहां से आए साढ़े बारह मिनट, जो वो स्टेशनों पर रुकती है वो आए। तो इसका मतलब ये ट्रेन का टाइम और ये कार का टाइम प्रश्न के अनुसार बराबर है, तो बराबर लिख लेते हैं, ये लीजिए। अब हमारा आंसर भी आ रहा है। कैसे, आपको निकालना क्या है, यहां पर आप देखेंगे तो आपको यहां पर फाइंड आउट करना है एस की वैल्यू जो कि निकल रही है आराम, ठीक है। तो बस हो गया हमारा काम, तो निकाल लेते हैं। 125 है, 25 से ही जाएगा, जो कि ये चला गया 5, 600 है, 25 से चला जाएगा, 100 जाता है 4 बार, तो ये चला जाएगा 24 बार, ठीक है, यहां तक। अब यहां पर सरल करना, ये लीजिए, ये चला गया तीन चौक बारह, इसको इधर लेकर आ जाते हैं तो 60 अपॉन एस है, 40 अपॉन एस इधर आकर माइनस का होगा, तो एलसीएम आ गया आपके एस, 60 माइनस 40 20 हो गया, बराबर में 5 अपॉन कितना है 24 है, 5 से ये गया 5 चौक 20, 24 से 4 का गुणा कर लो और एस का उधर 1 से गुणा कर लो तो आपका आंसर आ चुका है। तो 24 का 4 से कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा आपके 96, तो इसका मतलब 96 वैल्यू आ गई एस की, और 96 है आपके क्या स्पीड, तो किलोमीटर पर आवर इसकी यूनिट लग गई, तो आंसर आ गया 96 किलोमीटर पर आवर। ये तो कार का पूछा था, कार का आ गया, ट्रेन का पूछता तो इसका डेढ़ गुना निकाल लेते तो ट्रेन की स्पीड भी आ जाती, ठीक है। चलिए अगला सवाल क्या है देखिए, डीआई का क्वेश्चन है हमारा, और डीआई में क्या है देख सकते हैं हम, पाई चार्ट है आपके सामने। क्या कह रहा है, The following pie chart shows the percentage distribution of the expenditure included in a publishing a book. Study the pie chart and answer the questions based on it. निम्नलिखित पाई चार्ट पुस्तक के प्रकाशन में किए गए व्यय के प्रतिशत वितरण को दर्शाता है। पाई चार्ट का अध्ययन करें और उस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दें। ठीक है, वेरियस एक्सपेंडिचर्स हैं इन परसेंटेज किसी भी बुक को पब्लिश करने के लिए, जिसमें आप देख सकते हैं प्रिंटिंग कॉस्ट है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है, पेपर कॉस्ट है, बाइंडिंग है, रॉयल्टी है और प्रमोशन कॉस्ट। तो क्या है हमारा सवाल देखिएगा, इस पाई चार्ट से रिलेटेड, इस डीआई से रिलेटेड इसी पेपर में और भी क्वेश्चंस आएंगे, उस समय हम ये सारी जानकारी फिर से नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ हम हमारा क्वेश्चन पढ़ेंगे। पहली बार आया इसलिए पूरी जानकारी हमने पढ़ी। क्या है प्रश्न हमारा, Royalty on the book is less than the paper cost by, पुस्तक पर रॉयल्टी कागज की लागत से कितने प्रतिशत कम है? बिल्कुल देख सकते हैं। तो अगर मैं बात करूं रॉयल्टी के लिए तो ये ब्लू वाला जो है वो है, जो कि ये रहा आपका ट्वेंटी परसेंट। चलिए ब्लू वाला ही है बिल्कुल, या डार्क ब्लू है, चलिए डार्क वाला है, ये ट्वेंटी परसेंट तो प्रिंटिंग कॉस्ट हो गई। रॉयल्टी के लिए डार्क है, इसका मतलब ये फिफ्टीन परसेंट वाला है, तो ये आर फिफ्टीन परसेंट हो गया रॉयल्टी। फिर कागज की लागत, पेपर कॉस्ट कौन सा, ये सिल्वर वाला, इसका मतलब ये ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो पेपर कॉस्ट हम देख लेते हैं जो कि है ट्वेंटी फाइव परसेंट। अब ऐसे देखें तो दस प्रतिशत आ रहा है, लेकिन ऑप्शन में तो दस प्रतिशत है ही नहीं क्योंकि हमने गलत किया है। आपको तो ये पूछ रहा है कि ये जो पंद्रह प्रतिशत है इस पच्चीस प्रतिशत से कितने प्रतिशत कम है, ठीक है। तो इसका मतलब ये जो पंद्रह प्रतिशत है पच्चीस प्रतिशत से कम कितना है, दस प्रतिशत में पूछा है तो गुणा में सौ करेंगे। अब सवाल ये है कि ये दस प्रतिशत पच्चीस प्रतिशत से कितना कम है, तो दस प्रतिशत की पच्चीस प्रतिशत से प्रतिशत में तुलना करनी है, तो प्रतिशत से तो प्रतिशत कट गया, पच्चीस से सौ गया चार बार, चार का दस से गुणा चालीस प्रतिशत, इसका मतलब चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। चलिए अगला सवाल क्या है देख देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि मीन मोड मीडियन से लिया गया है, एक तरह का एवरेज का ही क्वेश्चन कहा जा सकता है, क्योंकि जो अर्थमेटिक मीन होता है, जो समांतर माध्य होता है, वो एवरेज ही होता है एक तरह से। If the mean of the observations x comma x plus 4 comma x plus 5 comma x plus 7 comma x plus 9 is 9, then the mean of the last three observations is। यदि प्रेक्षणों x comma x plus 4 comma x plus 5 comma x plus 7 comma x plus 9 का माध्य 9 है तो अंतिम तीन प्रेक्षणों का माध्य क्या होगा, निकाल लेते हैं। देखिए कितने हैं टोटल ये, एक दो तीन चार और पांच। पांच का औसत कितना है, नौ है, तो पांच का टोटल कितना होगा, नौ इंटू पांच पैंतालीस। अब वो पांच कौन है जिनका औसत नौ था और जिनका टोटल पैंतालीस आया, ये रहे, तो इनको जोड़ लेते हैं, x x x x और ये x कितना हो गया, फाइव एक्स। चलिए प्लस पांच और चार नौ और नौ अठारह और सात हम देख ले तो पच्चीस, उधर जाएगा बीस हो गया।
ये 5x है, तो कुल मिलाकर x की वैल्यू आ गई कितनी, चार। आपको कह रहा है अंतिम तीन प्रेक्षणों का माध्य क्या होगा, तो अंतिम तीन प्रेक्षणों का माध्य आपको पूछ रहा है, तो अंतिम तीन प्रेक्षण कौन से हैं, एक, दो और यही तीन है। चलिए ले लेते हैं। तो जब x की वैल्यू आ गई फोर, तो फोर प्लस फाइव पहला क्या हो गया नाइन, फोर प्लस सेवन तो ये क्या हो गया इलेवन, फोर प्लस नाइन तो ये क्या हो गया थर्टीन। इन तीनों का एवरेज निकालना है तो वही टोटल करके डिवाइडेड बाई थ्री कर देंगे। ये हो गया आपके कितना ट्वेंटी और ये थर्टीन, ये हो गया कितना thirty three divided by three, eleven answer आएगा, जो कि आपका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए अगला प्रश्न क्या कहता है देखिए। जैसा कि मैंने कहा ये डीआई क्या है वो तो हम पढ़ चुके हैं, डायरेक्ट अब क्वेश्चन पढ़ेंगे। What is the central angle of the sector corresponding to the expenditure included on binding? Binding पर किए गए व्यय के अनुरूप क्षेत्र का केंद्रीय कोण क्या होगा? जैसा कि आपको पता है कि यहां पर बनने वाला जो टोटल एंगल होता है वो एंगल होता है 360 डिग्री का, और ये परसेंटेज बताया गया है जो कि टोटल है 100%। तो मैं कह सकता हूं कि 100% डिग्री में किसके बराबर है 360 डिग्री के, तो 1% किसके बराबर है 360 डिग्री बटा 100। ये एक प्रतिशत का मान है। क्या हमें वन परसेंट को डिग्री में बदलना है क्या? नहीं, हमें बदलना है किसको, जो ये बाइंडिंग पर खर्च बता रहा है उसको। और बाइंडिंग वाला कौन सा येलो कलर है, और येलो कौन सा दिख रहा है आपको ये, तो ये परसेंटेज में कितना है आपका, ये परसेंटेज में है ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। तो वन परसेंट इतना है तो ट्वेंटी परसेंट कितना है वो आपको बताना है। तो बिल्कुल हम बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये जीरो से मैंने जीरो कर लिया, ये छत्तीस है, ये दस है और बीस की वैल्यू हमें बतानी है। तो ये दो बार चला गया, छत्तीस का दो से सेवेंटी टू डिग्री हमारा आंसर होगा, जो कि पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। क्या कह रहा है अगला प्रश्न देखिए, एवरेज का ही क्वेश्चन है फिर से देखिएगा। A family consists of two grandparents, three parents and four grandchildren. The average age of the grandparents is 65 years, that of the parents is 32 years and that of the grandchildren is 8 years. Then what is the average age of the family? एक परिवार में दो दादा दादी है, तीन माता पिता है, चार पोते पोतियां हैं। दादा दादी की औसत आयु पैंसठ वर्ष है, माता पिता की बत्तीस वर्ष है और पोते पोतियां जो भी हैं उनकी औसत आयु आठ वर्ष है। तो परिवार की औसत आयु एवरेज एज क्या होगी, चलिए निकाल लेते हैं। तो मैं देख सकता हूं जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं उनका एवरेज कितना है 65 और वो है कितने दो, तो कितना हो गया सत्तर टोटल हो गया, सही है यहाँ। फिर मैं बात करूं पेरेंट्स जो हैं उनके बारे में, तो पेरेंट्स के बारे में बात करें तो तीन माता पिता जिनके लिए एवरेज कितना बता रखा आपको 32, तो टोटल कितना होगा 32 का तीन से कर लेते हैं, कितना हो गया ये तीन का दो से छह और तीन का तीन से नौ, 96 ईयर्स। फिर जो आपके ग्रैंड चिल्ड्रंस हैं उनके बारे में बात कर ले, उनका एवरेज कितना बता रखा है आठ और है कितने वो चार, तो इसका मतलब आठ एवरेज है, टोटल चार है, तो टोटल आ गया इनका बत्तीस। इनको ऐड कर लेते हैं तो फैमिली की टोटल एज आ जाएगी, पर सेवेंटी नहीं सिक्सटी फाइव इंटू टू करना है आपको, तो सिक्सटी फाइव इंटू टू करेंगे तो सेवेंटी नहीं होगा, ये वन थर्टी होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब इनकी टोटल कर लेते हैं, तो इनकी टोटल करें तो ये कितना हो गया वन थर्टी और थर्टी वन सिक्सटी, वन सिक्सटी और नाइन्टी कर लूं तो वो हो जाएगा वन सिक्सटी और नाइन्टी टू फिफ्टी, फिर टू फिफ्टी एट हो जाएगा टोटल हमारे पास, डिवाइडेड बाई वही टू और थ्री फाइव और फोर करते हैं इसको। क्या ये उससे जा रहा है तीन से, तो तीन से ये मैं देख सकता हूँ आठ दो दस बिल्कुल जा रहा है, तीन से ये गया तीन बार, तीन से ये गया आठ सोलह चौबीस आठ बार, फिर ये अठारह होगा तो ये तीन से चला जाएगा कितना छह बार, तो 86 डिवाइडेड बाई थ्री आ रहा है, तो 86 डिवाइडेड बाई थ्री है तो इसका मतलब सेकंड या फोर्थ ऑप्शन में से कोई एक होना चाहिए। तो 86 आ रहा है तो आठ का दो तीन से करेंगे चौबीस और दो छः, आठ का सोलह चौबीस, ये नहीं, सेकंड ऑप्शन आपका सही है। तो 28 सही दो बटा तीन वर्ष हमारा आंसर होगा जो कि बी ऑप्शन, ठीक है। चलिए अगला क्या है देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि आपका प्रॉफिट लॉस का सवाल है। देखिए क्या कह रहा है, a person has plan to sell his old typewriter for forty five hundred rupees, he would lose ten percent to gain a twenty percent of profit he should sell it for. मतलब एक व्यक्ति ने अपने पुराने टाइपराइटर को पैंतालीस सौ रुपए में बेचने की योजना बनाई, उसे दस प्रतिशत हानि होती है, लेकिन वो बीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करना चाहता है, तो उस टाइपराइटर को बेचना चाहेगा किस रुपए में, निकाल लेते हैं। देखिएगा जैसा कि मैं देख सकता हूं कि पैंतालीस सौ रुपए में बेचेगा तो दस प्रतिशत की हानि, तो दस प्रतिशत की हानि मतलब नब्बे परसेंट पर बेच रहा है, और रुपए कितने पर बेच रहा है पैंतालीस सौ रुपए। एक परसेंट का मतलब पैंतालीस सौ बटा नब्बे, लेकिन क्या हमें वन परसेंट निकालना है क्या? नहीं, हमें तो बीस प्रतिशत का लाभ कमाकर बेचना है। बीस प्रतिशत का लाभ मतलब एक सौ बीस परसेंट पर बेचना है, तो बस हो गया हमारा काम। तो नौ पांच बार बारह का पांच से साठ और ये दो जीरो छह हजार रुपये हमारा आंसर होगा, जो कि पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए अगला सवाल क्या कह रहा है देखते हैं।
Salaries of Ravi and Sumit are in the ratio of two raised to three. If the salary of each is increased by 3000 rupees and the new ratio becomes 35 raised to 50, then what is the Sumit's new salary? Ravi और सुमित का वेतन दो और तीन के अनुपात में है। यदि प्रत्येक के वेतन में तीन हजार की वृद्धि की जाती है तो नया अनुपात 35 और 50 का बनता है, तो सुमित का नया वेतन क्या होगा? चलिए, दो लोग हैं रवि और सुमित, ठीक है, यहां तक। पहला इनका अनुपात कितना है? दो और तीन का। फिर क्या हुआ, हर एक के वेतन में तीन हजार की वृद्धि हो गई तो नया पैंतीस और पचास का अनुपात आया। तो पहला इनका टू एक्स था और इसका थ्री एक्स था, तीन तीन हजार रुपए और बढ़ गए, तो ये लो तीन हजार मैंने इसके जोड़ दिए, तीन हजार मैंने इसके जोड़ दिए, ये रेशियो निकल कर आया किसका, पैंतीस और पचास का। क्या ये कट रहा है? बिल्कुल, पांच से गया, ये लो सात और दस का रेशियो हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको पूछ रहा है सुमित का नया वेतन क्या होगा। सुमित का पुराना वाला वेतन निकाल लेते हैं, तीन हजार जोड़ लेंगे, नया वेतन आ जाएगा। चलिए क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लें इसका, ये इधर चला जाएगा और ये इधर चला जाएगा। ये कितना हो गया ट्वेंटी एक्स, ये तीन हजार है, एक जीरो और आ गया तो तीस हजार हो गया। ये सात का तीन से इक्कीस एक्स, फिर से ये सात और तीन कितना हो गया इक्कीस, और जीरो कितने हैं तीन है। चलिए तो ये हो गया आपके इक्कीस हजार, ये तीस हजार इधर आ जाएगा तो ये नौ हजार बन जाएगा। ये इक्कीस है, ये बीस है, इधर आएगा तो ये एक एक्स बन जाएगा, तो एक्स की वैल्यू आ गई नौ हजार। तो सुमित का वेतन कितना है थ्री एक्स है, तो नौ का तीन से सत्ताईस, सत्ताईस हजार हो गया उसका पुराना वाला वेतन। सत्ताईस हजार में तीन हजार और जोड़ लूं तो नया वाला वेतन कितना हो जाएगा, नया वाला वेतन तीस हजार हो जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्योंकि सुमित का वेतन क्या है थ्री एक्स, एक्स की वैल्यू कितनी आई नौ, नौ का तीन से गुणा कितना सत्ताईस हजार, तो सत्ताईस हजार तो पुराना वाला वेतन है, तीन हजार और जुड़ रहे हैं तो आंसर आएगा थर्टी थाउजेंड, मतलब फोर्थ ऑप्शन। ठीक है, चलिए अगला सवाल क्या कहता है देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपको, कंपाउंड इंटरेस्ट का है, तो देखते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट क्या है। The compound interest on forty thousand rupees at six percent per annum is four thousand nine hundred forty four rupees. What is the period in years for which the amount is invested? चालीस हजार रुपए पर छह प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से चक्रवृद्धि ब्याज चार हजार नौ सौ चौवालीस है, वह अवधि वर्षों में क्या होगी जिसके लिए राशि का निवेश किया गया है। चलिए तो कुल मिलाकर प्रिंसिपल पता है मेरे को फोर्टी थाउजेंड, सीआई कंपाउंड इंटरेस्ट पता है 4944, रेट ऑफ इंटरेस्ट पता है 6%, कुल मिलाकर टाइम क्या होगा ये आपको बता। तो मैं देख सकता हूं प्रिंसिपल और इंटरेस्ट को मिला दूं तो अमाउंट बन जाएगा जो कि कितना हो जाएगा चौवालीस हजार नौ सौ चौवालीस। और अमाउंट जो मिश्र धन होता है वो क्या होता है, principal 100 plus R upon 100 और यहां पर टी मतलब टाइम। बस आगे हमारा आंसर। तो चलिए देखते हैं, इसको नीचे लेकर आते हैं, double four nine double four upon four और ये zero, one two three four, ठीक है, one zero six upon one double zero और उसकी पावर टी। देखिए ये कटेगा चार से बिल्कुल, एक एक दो, फिर ये चौदह होगा तो तीन बार बारह, फिर ये चौबीस होगा तो ये छह बार कटेगा, तो ग्यारह हजार दो सौ छत्तीस और ये नीचे आप देख सकते हो कितना दिख रहा है आपको दस हजार। देखिए वैसे तो एक सौ छह और सौ को मैं काट सकता हूं अंदर, लेकिन आप देखेंगे इधर डबल जीरो है और इधर नीचे फोर जीरो है, तो डेफिनेटली डबल जीरो का स्क्वायर हुआ होगा तब चार जीरो बने होंगे, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कि ये जो ग्यारह हजार दो सौ छत्तीस है वो एक सौ छह का वर्ग ही है। तो फिर जो टी है वो हम बता सकते हैं कितना है, दो। तो आपका आंसर हो गया चौथा ऑप्शन टू इयर्स। वैसे तो ये मैं अभी कैंसिल कर सकता हूं, इधर कैंसिल करूंगा तो इधर भी कैंसिल होंगे, आएगा तो फिर भी स्क्वायर ही, लेकिन और किसी नंबर का आएगा। लेकिन ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड इसको करने की जरूरत कहाँ है, जब दिख रहा है ये सौ का चार जीरो है, दो जीरो का चार जीरो बन रहा है इधर, तो स्क्वायर हुआ होगा तभी बना होगा, और एक सौ छह का स्क्वायर भी ग्यारह हजार दो सौ छत्तीस हो रहा है, तो इसका मतलब टी कितना है दो, क्योंकि स्क्वायर करेंगे तभी ये वैल्यूज आएगी। तो समय आ गया आपके पास दो साल, जो कि चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगला सवाल क्या कह रहा है देखते हैं, देखिएगा। A hall is 15 meter long and 12 meter broad. If the sum of the areas of the floor and the ceiling is equal to the sum of the areas of four walls, the volume in meter cube of the hall is. एक हॉल है जो 15 मीटर लंबा और 12 मीटर चौड़ा है। यदि फर्श और छत के क्षेत्रफलों का योग चार दीवारों के क्षेत्रफल के योग के बराबर है तो हॉल का आयतन क्या होगा। चलिए, लंबाई पता है आपको और आपको चौड़ाई पता है, दो जानकारी आपको दे रखी है।
ऊंचाई नहीं पता है, क्योंकि हमें पता है हॉल है, इसका मतलब एक तरह से वो कौन सा शेप है, क्यूबॉइड है, और क्यूबॉइड के लिए आयतन निकालना, वॉल्यूम निकालना मतलब लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का गुणा करना। तो लंबाई और चौड़ाई तो है, ऊंचाई नहीं है। तो ऊंचाई कैसे निकलेगी? ऊंचाई निकल जाएगी जो रिलेशन दे रखा है उससे। आपको कह रहा है फर्श और छत के क्षेत्रफल का योग। फर्श और छत का क्षेत्रफल क्या होता है? फर्श का क्षेत्रफल होता है एल बी और छत का भी एल बी, तो एल बी और L B two L B, ये बराबर है जो चारों दीवारों का क्षेत्रफल है उसके, और चारों दीवारों का क्षेत्रफल क्या होता है, two B H plus two H L. तो ये टू एल बी बिल्कुल कुछ कॉमन आ रहा है, आ रहा है टू एच आ रहा है, अंदर क्या रह गया, बी प्लस एल रह गया। कट रहा है क्या कुछ, दो से दो जा रहा है। एल और बी की वैल्यू पता है, पंद्रह और बारह लिख लेते हैं, पंद्रह प्लस बारह जोड़ कर लिख लेते हैं, तो दस, बीस, पच्चीस और सत्ताईस। एच निकालना है वो निकल जाएगा। चलिए देखते हैं, तीन से गया पांच बार, तीन से गया नौ बार, तीन से गया तीन बार, तीन से गया चार बार, पांच का चार से बीस बटा में तीन। ऊंचाई हमारे पास उस हॉल की आ चुकी है, लंबाई और चौड़ाई हमें दे रखी है, आयतन निकालना है जो कि लंबाई चौड़ाई ऊंचाई का गुणा ही होता है। तो लंबाई कितनी है पंद्रह, चौड़ाई कितनी है बारह, ऊंचाई हमने निकाली कितनी बीस बटा तीन। ये लीजिए, इसे सरल कर लेते हैं, हमारा आंसर आ गया। तीन से ये गया चार बार, पंद्रह का चार से पंद्रह चौक साठ, छह का दो से कर लेंगे तो कितना बारह, और जीरो लगा देंगे कितने दो, तो बारह सौ मतलब तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। और इकाई की बात करें, यूनिट की बात करें, वो मीटर क्यूब हो जाएगी। ठीक है, चलिए ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। बात करते हैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवनटीन के बारे में। देखिए, If a person had walked at the speed of 15 km per hour instead of 10 km per hour, he would have walked 25 km more. The actual distance traveled by him was. यदि कोई व्यक्ति 10 किलोमीटर प्रति घंटे की बजाय 15 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलता है तो वह 25 किलोमीटर अधिक चलता है। तो उसके द्वारा तय की गई वास्तविक दूरी क्या है? तो मैं देख सकता हूं कि 25 किलोमीटर अधिक चलता है मतलब डिस्टेंस का फर्क आ रहा है, टाइम वही रह रहा है। यदि कोई व्यक्ति 10 किलोमीटर प्रति घंटा की बजाय 15 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है तो वह 25 किलोमीटर अधिक चलता है। तो उसके द्वारा इसका मतलब टाइम सेम रह रहा है। जितने समय में वह 10 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से जाता है उतने ही समय में अगर वो 15 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से जाए तो पहले की तुलना में 25 किलोमीटर अधिक चलेगा। इसका मतलब टाइम सेम है, डिस्टेंस का फर्क है हमारे पास, और डिस्टेंस का फर्क है कितना 25 किलोमीटर का।
डिस्टेंस होती है आपके क्या, स्पीड इनटू टाइम। तो टाइम दोनों कंडीशन में सेम है, एक में स्पीड है आपके 10 किलोमीटर प्रति घंटा और एक में स्पीड है 15 किलोमीटर प्रति घंटा। तो दिखती सी बात है, जब 10 किलोमीटर प्रति घंटा धीरे जाएगा तभी थोड़ा कम चलेगा, और जब हम देखें कि तेज जाएगा तो अधिक चलेगा। तो ये बात आपको समझ में आई होगी। टाइम दोनों का सेम इसलिए क्योंकि स्पीड उसने चेंज की है, टाइम में कोई बदलाव नहीं किया, तब फर्क आ रहा है 25 किलोमीटर का। तो इसका मतलब speed into time, speed into time, distance, और ये डिस्टेंस 15 की स्पीड है तो डिस्टेंस ज्यादा है, 10 की स्पीड है तो डिस्टेंस कम है, और दोनों डिस्टेंस का फर्क 25 किलोमीटर का है। तो ये आ गया 5t बराबर 25 किलोमीटर। तो यहां से मैं t ले सकता हूं जो कि 5 घंटे आ चुका। कुल मिलाकर वो 5 घंटे चला है, एक बार 10 की स्पीड से चला है, ठीक है, और कभी 15 की स्पीड से चला है, दोनों समय 5 घंटे का ही है, तब 25 किलोमीटर का फर्क आया है। तो आपको कह रहा है कि वास्तविक दूरी क्या है, तो वास्तविक उसकी स्पीड क्या थी, 10 किलोमीटर प्रति घंटा, तो हर घंटे 10 किलोमीटर जाता था, तो 5 घंटे में कितनी दूरी तय करेगा, 5 इंटू दस मतलब 50 किलोमीटर, 50 किलोमीटर, जो कि हम देख सकते हैं तीसरा ऑप्शन आपका सही होगा। बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। क्या कह रहा है अगला प्रश्न देखिए। Raman paid 13,300 as a simple interest after 9 years. He had borrowed some money at the rate of 6% for the first 2 years, same money at 9% for the next 3 years, at 14% for the rest of the period. How much money in rupees did he borrow? Raman ने 9 वर्ष बाद साधारण ब्याज के रूप में 13,300 रुपए का भुगतान किया। उसने कुछ पैसे पहले 2 वर्षों के लिए 6% की दर से, अगले 3 वर्षों के लिए 9% की दर से और शेष अवधि के लिए 14% की दर से उधार लिया, तो उसने कितना पैसा उधार लिया? ठीक है, यहां तक चलिए देखिएगा। टोटल सिंपल इंटरेस्ट उसने कितना दे दिया, टोटल साधारण ब्याज 13,300 रुपए उसने दे दिया। ठीक है, यहां तक चलो। 9 वर्ष के लिए दिया है, टोटल टाइम है आपके 9 वर्ष। ठीक है, कुछ पैसा पहले 2 वर्षों के लिए दिया 6 की दर से, तो 6% है, 2 साल है, तो 12% हमारे पास आ गया ब्याज।
फिर कह रहा है अगले तीन वर्षों के लिए नौ प्रतिशत, नौ प्रतिशत, तीन वर्ष सत्ताईस प्रतिशत ब्याज आ गया। फिर कह रहा है शेष अवधि चौदह प्रतिशत की दर से दे रहा है, ब्याज की दर चौदह प्रतिशत, टोटल नौ साल है, दो और तीन पांच साल निकल चुके हैं तो बचे चार साल, तो चौदह का चार से गुणा कर लेते हैं, कितना आ गया छप्पन प्रतिशत ब्याज। तो कुल मिलाकर ब्याज प्रतिशत में कितना है इतना, और रुपए में कितना है तेरह हजार तीन सौ। तो इसको जोड़ लेते हैं, ये कितना बन रहा है, तो देख लेते हैं पचास साठ सत्तर अस्सी और ये एटी सेवन हो गया, एटी सेवन और ये दो कर लोगे आप कितना एटी नाइन, और ये हो गया आपके पास सिक्स नाइनटी फाइव। कुल मिलाकर ब्याज हो गया नाइन्टी फाइव परसेंट का परसेंटेज में, और रुपए में कितना है तेरह हजार तीन सौ। तो मैं कह सकता हूं पंचानवे प्रतिशत रुपए में तेरह हजार तीन सौ के बराबर है, तो एक प्रतिशत किसके बराबर है तेरह हजार तीन सौ बटा नाइन्टी फाइव। क्या हमें वन परसेंट निकालना है? नहीं। तो क्या निकालना है, जितना पैसा उधार दिया मतलब मूलधन प्रिंसिपल, वो हम सौ प्रतिशत मानते हैं। तो एक का मान इतना है तो सौ का मान कितना होगा, तो वो तो सौ से गुणा करने पर ही पता चलेगा। बस आगे आपका आंसर निकाल लेते हैं, कितनी बार चला जाएगा ये देख लेते हैं हम। तो हम इसको कैंसिल करें, ये लीजिए पांच से करते हैं तो पांच से गया दो बार दस, पांच से जाएगा छह बार तीस, फिर छह बार तीस और ये जीरो। पांच से इसको कर लेते हैं तो पांच से गया एक बार, कितना चौदह, फोर्टी फाइव, तो ये आ गया नाइनटीन, उन्नीस आ गया। फिर इसको करें अगर उन्नीस से तो ये कितनी बार जा सकता है, अगर हम देखें यहाँ पर तो क्या होगा, ये चार नौ का चार से या नौ का दो से, उन्नीस से इसी को करते हैं, चलिए उन्नीस से जाएगा ये सबसे पहले तो एक बार, ठीक है, कितना रह जाएगा फिर, फिर ये रह जाएगा आपके पास सात सेवेंटी सिक्स हो जाएगा। अब ये चला जाएगा उन्नीस से, अगर हम देखें तो चार बार देखें, बिल्कुल चार बार में हो जाएगा, तो ये चार और ये जीरो, ठीक है, तो एक सौ चालीस और ये डबल जीरो चौदह हजार बन रहा है। इसका मतलब हमारा सेकंड ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही होगा। तो सेकंड ऑप्शन आप देख सकते हैं जो कि आपका चौदह हजार आंसर आ रहा है, जो कि बिल्कुल सही, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है जो कि समय काम मजदूरी का सवाल है। If fifteen workers can earn eighteen hundred rupees in ten days, then find the earning in rupees of five workers in eight days. अगर पंद्रह कर्मचारी दस दिनों में अठारह सौ रुपए कमा सकते हैं तो आठ दिनों में पांच कर्मचारियों की कमाई कितनी होगी बताइए। चलिए, जैसा कि आपको पता है एमडीएच अपॉन डब्ल्यू वाला कॉन्सेप्ट लगाते हैं।
डब्ल्यू मतलब किया गया वर्क डन, और जब मजदूरी दे रखी होती है तो कार्य की जगह वो हम वेजेस भी लिख सकते हैं। तो हम देखें पंद्रह कर्मचारी ये लीजिए, दस दिनों में ये लीजिए, अठारह सौ रुपए कमाते हैं ये लीजिए। नंबर ऑफ आवर्स घंटों की संख्या नहीं है तो नहीं लिखेंगे, इधर भी नहीं और उधर भी नहीं। और वर्क डन की जगह वेजेस है तो वो वेजेस हम लिख रहे हैं जो कि अठारह सौ रुपए है। चलिए इधर क्या आएगा, कितने कर्मचारी पांच, ये लीजिए, कितने दिन आठ, ये लीजिए, कितना कमाएंगे मतलब डब्ल्यू टू की वैल्यू आपको निकालनी। बस हो गया हमारा काम। तो कुछ कैंसिल हो रहा है, बिल्कुल जीरो गया, और भी कुछ कैंसिल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो ये गया आपके तीन बार, तीन से ये गया कितना, छह बार, डब्ल्यू टू इधर कर लो और आठ का छह से अड़तालीस कर लो और जीरो लगा लो तो चार सौ अस्सी रुपए, जो कि आपका चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही हो। ठीक है, चलिए चलिए नेक्स्ट वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए। अगला सवाल आपको कह रहा है जो कि आपका डीआई से लिया गया है। तो डीआई से लिया गया सवाल क्या है देखिए, ये इंफॉर्मेशन जानकारी तो हम पढ़ चुके हैं पहले। आपको कह रहा है यदि पुस्तकों की एक निश्चित मात्रा के लिए प्रकाशक को मुद्रण लागत के रूप में तीस हजार छह सौ रुपए का भुगतान करना पड़ता हो तो इन पुस्तकों के लिए भुगतान की जाने वाली कागज की लागत राशि क्या होगी। ठीक है, If for a certain quantity of books the publisher has to pay thirty thousand six hundred rupees as the printing cost, then what will be the amount of paper cost to be paid for these books? चलिए देख लेते हैं। कुल मिलाकर तीस हजार छह सौ रुपए प्रिंटिंग कॉस्ट दे रखी है। तो प्रिंटिंग कॉस्ट कौन सा है, ये लाइट ब्लू मतलब ये ट्वेंटी परसेंट। तो मैं कह सकता हूं कि बीस प्रतिशत का मतलब रुपए में किसके बराबर है, बीस प्रतिशत का मतलब रुपए में बराबर है तीस हजार छह सौ। कोई समस्या नहीं। तो एक प्रतिशत कितना होगा, तीस हजार छह सौ बटा बीस। क्या हमें वन परसेंट के बारे में पूछा है क्या? नहीं। हमें ये क्या पूछ रहा है, हमें पूछ रहा है कि कागज की लागत क्या होगी, मतलब हमें कॉस्ट बतानी है, पेपर कॉस्ट मतलब ये सिल्वर वाला मतलब 25 परसेंट की वैल्यू बतानी है। तो 25 से हम कर लेते हैं मल्टीप्लाई, हो गया हमारा काम आराम से। ये गया पांच बार, ये गया चार बार, किससे गया पांच से, चार से आप इसको कर लो, बिल्कुल चला जाएगा। ये चला जाएगा सात अट्ठाईस। फिर अगर देखें तो ये पॉइंट में आ रहा है, चलिए कोई दिक्कत नहीं है, तो हम इसको कर लेते हैं, या फिर ऐसे भी सरल कर सकते हैं, पॉइंट की कहाँ जरूरत है। अट्ठाईस आया सात चौक, फिर ये छह बार चला जाएगा चौबीस, फिर ये पांच बीस और ये आ गया आंसर। चलिए तो ये हो गया जीरो, पांच का पांच से पच्चीस, छह का पांच से तीस और दो बत्तीस, पांच का सात से पैंतीस और तीन अड़तीस हजार दो सौ पचास रुपए। बिल्कुल हमारा सेकंड ऑप्शन मैच कर रहा है। चलिए बात करते हैं अगला प्रश्न क्या कह रहा है उसके बारे में। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन।
वह बड़ी से बड़ी संख्या, एचसीएफ का क्वेश्चन है, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो सैतालीस कॉमा पंचाणु कॉमा एक सौ सत्तासी को इस प्रकार से विभाजित करे कि प्रत्येक स्थिति में समान शेष रहे। Find the greatest number that will divide 47, 95 and 187 so as to leave the same remainder in each case. ठीक है, तो जैसा कि आपको पता है वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करनी है, इसका मतलब निकालना तो इनका एचसीएफ ही है, लेकिन एक कंडीशन आपको दे दी है मसप निकालने के लिए कि एक समान क्या रहे, शेषफल रहे। तो जब रिमाइंडर ईच केस में सिमिलर रखना है तो हम क्या करते हैं, जो ये गिवन नंबर्स हैं इनके दो दो के पेयर बनाते हैं और उनका डिफरेंस लेते हैं, और फिर जो डिफरेंस लेने पर नए तीन नंबर आते हैं उनका एचसीएफ लेते हैं। ठीक है, अगर ये क्वेश्चन यहीं पर एंड हो जाता, ठीक है, केवल इन तीन नंबर को डिवाइड करवाना होता बड़े से बड़े नंबर का, यहीं पर एंड होता क्वेश्चन, तो हम इन तीनों नंबर का एचसीएफ मसप निकाल लेते, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर महत्तम समावर्तक निकाल लेते। लेकिन एक कंडीशन डाल दी है कि हर एक स्थिति में समान शेषफल बचे, तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा कि इनका दो दो का पेयर लेकर उनका डिफरेंस लेना है और जो नए नंबर आए उनका आपको क्या निकालना है, एचसीएफ निकालना। चलिए, तो 47 और 95 इनको लेते हैं पहले। तो कितना हो गया ये 47 और 350, 45 और ये हो गया 48। चलिए पहला नंबर तो आ गया हमारे पास 48। इन दोनों का जो डिफरेंस है वो हमने लिया है। फिर इन दोनों का डिफरेंस ले लेते हैं 95 और 187 का, ये 48 लीजिए, इनका डिफरेंस ले लेते हैं तो कितना होगा, 87 तो है ही और 5 और ले लेते हैं तो ये हो जाएगा 92, ये लीजिए। अब 47 और 187 का डिफरेंस ले लेते हैं तो 47 में 40 ऐड कर लूं तो 87 बनेगा, तो ये 140 आ गया इनका डिफरेंस, तो ये आ गया 140 इनका डिफरेंस। ठीक है, अब इनका एचसीएफ निकाल लेते हैं, आंसर आ जाएगा। और एचसीएफ कैसे निकलेगा पता है आपको, बड़े नंबर है, ठीक है, तो बड़े नंबर है तो डिवीजन मेथड लगाएंगे, भागफल विधि लगाएंगे। और वो विधि क्या है, सबसे छोटा नंबर लीजिए, ले लिया, उसमें उससे बड़े नंबर का भाग देना है। तो 48 कितनी बार जा रहा है, साफ साफ दिख रहा है, ये जाएगा आपके एक बार, क्योंकि दो बार में तो 96 हो जाएगा, तो ये लीजिए 48 आ गया। फिर इनका डिफरेंस ले लेते हैं, 48 है, दो करेंगे 50, तो 42 और 2 44 हो गया। फिर जो पिछली बार आपका डिविडेंड था वो डिविजर बन जाएगा, और जो आपका रिमाइंडर है, जो शेषफल है, वो क्या हो जाएगा, आपका डिविडेंड हो जाएगा। ये भागफल विधि होती है एचसीएफ निकालने की। एक बार जा रहा है।
चार बच रहा है। अब जो पिछली बार भाजक था वो भाज्य हो जाएगा, ठीक है, पिछली बार जो डिविडेंड था वो डिविजर हो जाएगा, और जो आपका शेषफल है वो भाजक हो जाएगा, जो रिमाइंडर है वो डिविडेंड हो जाएगा। तो ये आ गया 44, कंप्लीट हो गया 11 टाइम्स। तो लास्ट में कितना आपके पास डिविडेंड बचा, लास्ट में आपके पास कितना भाजक बचा, चार, उसको जो बचा हुआ नंबर है उसमें डिवाइड कर देते हैं। तो मैं देख सकता हूं 144 से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा एक बार में ही, मतलब पहली बार में ही हो जाएगा, आगे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो डेफिनेटली हम इन तीनों का मसअप बता सकते हैं, एचसीएफ बता सकते हैं, जो कि 4 होगा, और वो हमारा चौथा ऑप्शन सही। अगला सवाल देखिए, Raj got a new chair at 35% discount. Had Raj got no discount, Raj would have to pay 238 rupees more. How much did Raj pay for the chair? Raj को 35% छूट पर एक नई कुर्सी मिली। अगर राज को कोई छूट नहीं मिलती तो राज को 238 रुपए और चुकाने पड़ते। तो राज ने कुर्सी के लिए कितने रुपए का भुगतान किया? देखिए 35% छूट पर एक नई कुर्सी मिली, अगर कोई छूट नहीं मिलती तो राज को 238 रुपए और चुकाने पड़ते। तो डिस्काउंट कितना मिला? 35% का। अगर उसको डिस्काउंट नहीं मिलता तो 238 रुपए और देने पड़ते। इसका मतलब परसेंटेज में डिस्काउंट कितना मिला? 35 का, और रुपए में कितना डिस्काउंट मिला? 238 का। तो मैं कह सकता हूं कि 35% जो है रुपए में किसके बराबर है? 238 रुपए के बराबर। तो एक परसेंट कितना होगा? 238 बटा पैंतीस। क्या हमें वन परसेंट पूछा है क्या? नहीं, हमें पूछ रहा है तो राज ने कुर्सी के लिए कितना भुगतान किया। तो इसका मतलब 35% ये डिस्काउंट पर लेकर आया है, एमआरपी 100% हम मानते हैं, तो 35% डिस्काउंट मिला है, तो 100% में से 35% तो छोड़ दिया गया है, तो लिया कितना गया है? लिया गया है हम कह सकते हैं पैंसठ प्रतिशत। तो इसका मतलब 65% पर वो लेकर आया, तो उस पैंसठ प्रतिशत का मान आपको निकालना। चलिए अब बस हो गया हमारा काम, निकाल लेते हैं इसको। पांच से गया, बिल्कुल गया, पांच से गया, बिल्कुल ये गया, सात से ये जाएगा, बिल्कुल तीन इक्कीस, फिर अट्ठाईस। अब कुछ भी नहीं, चौंतीस और तेरह का गुणा करना है, चार तीन बारह, दो आ रहा पीछे, तो दो तो दो जगह आ रहा है, तो फिर गुणा करके ही देख लेते हैं। ये चौंतीस, ये तेरह, चार का तीन से बारह, तीन का तीन से नौ और चार कितना तेरह और एक चौदह, फिर तीन का एक से तीन और एक चार, चार सौ बयालीस आंसर होगा, जो कि ऑप्शन बी है हमारे पास, और 442 जो कि सेकंड ऑप्शन आपका सही है। चलिए बात करते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है उसके बारे में।
देखिए मिक्सर का क्वेश्चन है, एलिगेशन मिक्सर, मिश्रण जिसे हम कहते हैं। क्या सवाल है देखिएगा। प्रश्न आपको कह रहा है, in a mixture of 60 litre the ratio of milk and the water is 2 raised to 3, then the quantity of water in the mixture is। 60 litre के मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात दो अनुपात तीन है, तो मिश्रण में पानी की मात्रा क्या है? टोटल कितना है? 60 लीटर। कौन कौन है? दूध और पानी। किस अनुपात में? दो और तीन, तो दो और तीन का टोटल पांच। किसके बारे में पूछ रहा है? वाटर। तो वाटर के लिए रेशियो कितना है? थ्री, तो मल्टीप्लीकेशन में थ्री। पांच से ये जा रहा है बिल्कुल, बारह का तीन से छत्तीस लीटर हमारा आंसर होगा, तो 36 लीटर मतलब तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है। बात करते हैं नेक्स्ट 24 के बारे में। अच्छा प्रश्न है, देखिएगा, लॉजिकल क्वेश्चन है थोड़ा सा। What percent of the numbers from 1 to 80 have 1 or 9 in the unit digit? एक से अस्सी तक की संख्या का कितना प्रतिशत इकाई अंक में एक या नौ लेता है? तो देखिएगा, अगर मैं एक से दस तक गिनती लिखूं, ठीक है, तो यहां पर ऐसे कितने नंबर है जिनकी यूनिट डिजिट इकाई अंक एक या नौ आया है? एक तो ये रहा और एक ये रहा, कितने आए? दो आए। ऐसे ही मैं आगे और लिखूंगा, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और ये बीस। अब मुझे बताइए ग्यारह से लेकर बीस तक ऐसे कितने नंबर हैं जिनका अंक डिजिट, यूनिट डिजिट जो है वो वन या नाइन है? वही एक और ये दूसरा, तो कितने हो गए ये दो। तो इसका मतलब ऐसे आप अस्सी तक लिखोगे तो हर बार दस नंबर लिखने पर दो मिल रहे हैं, तो अस्सी बार आप आठ बार लिखोगे और हर बार दो मिल रहे हैं, तो टोटल कितने होंगे? आठ इंटू दो मतलब सोलह नंबर ऐसे होंगे अस्सी तक जिनमें यूनिट डिजिट वन या नाइन होगा, क्योंकि दस, एक दस की सीरीज बनी उसमें दो आए, अस्सी के लिए आठ सीरीज बनेगी ऐसी, तो टोटल सोलह होंगे। तो ये जो सोलह है नंबर, ये जो टोटल नंबर है एटी, उनका परसेंटेज कितना है वो हमें पूछ रहा है। ये जा रहा है क्या? बिल्कुल जा रहा है। कितनी बार जा रहा है ये? पांच बार। ये जा रहा है क्या? बिल्कुल जा रहा है। कितनी बार जा रहा है? बीस बार। तो ट्वेंटी परसेंट मतलब सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो। चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है। चलिए बात करते हैं अगले सवाल की, जो कि ये क्वेश्चन नंबर 25 सिंप्लीफिकेशन का सवाल है। ठीक है, देख लेते हैं इसको कैसे होगा। जैसा कि आपको पता है वी बॉडमास का जो नियम है वो हम काम में लेंगे। उस नियम को काम में लेते हुए देखें तो सबसे पहले हम सरल करेंगे जो छोटा कोष्टक है उसे। क्या कह रहा है छोटा कोष्टक आपको?
मल्टीप्लीकेशन और सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं तो पहले मल्टीप्लीकेशन करते हैं। तो 23 और 35 का गुणा करेंगे एक तरह से, 5 का 3 से 15, 5 का 2 से 10 और 3 का 3 से 9 और 1 ये 20, ठीक है। फिर 3 का 2 से 6, 6 और ये 2 कितना 8। पॉइंट लगाना है तो 8.05 हो जाएगा, क्योंकि पॉइंट के बाद एक और पॉइंट के बाद एक, टोटल 2 नंबर है। तो ये जो मल्टीप्लीकेशन है ये आया हमारे पास कितना 8.05 और 8.80 कह सकता हूं मैं इसको। तो 8.80 में से 8.05 मैं माइनस करूंगा तो कुल मिलाकर इस पूरे स्मॉल ब्रैकेट का रिजल्ट आ जाएगा 0.75। ठीक है, चलिए अब हमें सरल करना है इसके बाद में ये जो बड़ा ब्रैकेट है, बिग ब्रैकेट है उसे, जो कि ये रहा आपके सामने, तो कर लेते हैं इसको। इसमें क्या है, four plus zero point five of point seven five, तो कुल मिलाकर 75 का 5 से ही गुणा करना है तो ये 25 हो गया, 7 का 5 से 35 और ये 2 कितना 37, ठीक है, 375 हो गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास कितना 375, पॉइंट के बाद एक है और पॉइंट के बाद दो है, तो कुल मिलाकर पॉइंट के बाद तीन आ जाएंगे। तो पॉइंट के बाद कितने आ जाएंगे, तीन नंबर आ जाएंगे। तो ये हो जाएगा आपके फोर प्लस भी कर लेंगे फिर लगे हाथ, तो कुल मिलाकर इसका आंसर आ गया 4.375। किसका आंसर हुआ ये? ये जो हमारा बड़ा वाला ब्रैकेट है उसका। बस अब हमारा आंसर आ चुका है 8.65, मैं जीरो लगा लेता हूं, माइनस फोर पॉइंट थ्री सेवन फाइव। तो आंसर क्या होगा आप आराम से देख सकते हैं। 8 में से तो 4 चला जाएगा तो डेफिनेटली 4 आएगा, पॉइंट का पॉइंट आ गया 650, वो 375 है, 25 कर लूंगा 400, 250 और 25 275, तो 4.275 हमारा आंसर होगा, जो कि मैं सेकंड ऑप्शन देख सकता हूं बिल्कुल सही होगा। तो ये था हमारा 1 मार्च 2019 का शिफ्ट सेकंड का पेपर। बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पेपर के बारे में। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.